इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं administrative leadership and instructional leadership की Administrative Leadership क्या होती है और Instructional Leadership क्या होती है। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Administrative Leadership। देखिए, अभी तक आपको ये समझ में आ गया होगा कि एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन आपको समझ में आ गया तो Administrative Leadership भी आप आराम से कर सकते हैं। अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो उसका भी आंसर आप आराम से दे सकते हैं। अ, थोड़ी देर पहले जब हमने बात की थी कि एडमिनिस्ट्रेशन और Management दोनों में क्या रिलेशन है, तो Management का काम है प्लान करना और एडमिनिस्ट्रेशन का काम है उस प्लान को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेशन का संबंध जो स्कूल की, कॉलेजेस की जो डे टू डे एक्टिविटी है, ठीक है, उस पर नज़र रखना, चाहे हम स्कूल बिल्डिंग की बात करें उसको मेंटेन रखना, ठीक है, अ, चाहे अगर हम सिक्योरिटी की बात करें तो देखना कि अपना काम सब प्रॉपर तरीके से कर रहे हैं कि नहीं, डेली क्लासेस सही तरीके से हो रही है कि नहीं, डिसिप्लिन, अ, देखना। तो ये सारा काम जो डे टू डे, अ, जो वर्क होता है स्कूल से रिलेटेड, ये सारा काम किसका होता है, Administrative Leadership का होता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो अगर हम Administrative Leadership की बात करें तो Administrative Leadership involves the management and coordination of the administrative function of an educational institution की प्रशासनिक नेतृत्व में एक शैक्षणिक संस्थान के प्रशासनिक कार्यों का प्रबंधन और समन्वय शामिल होता है। It focuses on organizational efficiency, resource management, policy implementation and day to day operations of the school. कि यहाँ पर, अ, क्या-क्या बात की जा रही है कि एक किन चीज़ों पे फोकस करता है ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी, कि जो ऑर्गेनाइजेशन है सही तरीके से अपना काम कर रहा है कि नहीं। रिसोर्स Management, ऑर्गेनाइजेशन के जो रिसोर्स हैं, चाहे हम ह्यूमन रिसोर्स की बात करें, चाहे हम फिजिकल रिसोर्स की बात करें, चाहे हम कैपिटल रिसोर्स की बात करें, उनका सही तरीके से यूटिलाइजेशन हो रहा है कि नहीं। पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन की जो, अ, Management की तरफ से जो पॉलिसी बनाई गई है उसको सही तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा रहा है कि नहीं। और इसके अलावा डे टू डे ऑपरेशंस की, हाँ, चाहे सिक्योरिटी को देखना, चाहे साफ सफाई को देखना, चाहे, अ, स्कूल के डिसिप्लिन को देखना, चाहे ये देखना कि डेली जो टीचर्स हैं अपनी क्लासेस प्रॉपर तरीके से ले रहे हैं कि नहीं, तो डे टू डे जो ऑपरेशन है इनकी देख रेख करना, ठीक है, इन पे नज़र रखना, एक इसका काम होता है Administrative Leadership का। अब हम बात करते हैं इनकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी, मुख्य दायित्व क्या होते हैं। Organizational management, तो देखिए सबसे पहला इनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना। Overseeing the structure and function of the educational institution, including administrative process and support services की प्रशासनिक प्रक्रियाओं और सहायता सेवाओं सहित शैक्षणिक संस्थान की जो संरचना है और जो डेली जो अभी हमने डिस्कस किया कि जो काम काज है उसकी देखरेख करना कि सही तरीके से हो रहा है कि नहीं। एंड रिसोर्स एलोकेशन, Managing financial resource, human resource and physical facilities to ensure proper production की ये देखना, मैनेज करना कि जो आ, स्कूल के, जो कॉलेजेस के, जो इंस्टीट्यूशन है उसके जो फाइनेंशियल रिसोर्स है, ह्यूमन रिसोर्स है, फिजिकल रिसोर्स है, सबका सही तरीके से यूज हो रहा है कि नहीं, सब सही तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं। Policy implementation, ensuring the that institutional policies and uh, procedures are effectively communicated, implemented and followed by all stakeholders की देखना कि जो भी पॉलिसी है वो सही तरीके से इम्प्लीमेंट हो रही है कि नहीं, सब uh, सही तरीके से उनका पालन कर रहे हैं कि नहीं, तो ये देखना एक इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये uh, जो Administrative Leadership है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और Administrative Leadership जैसे हमने पहले भी बात की थी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर्स होते हैं, वाइस प्रिंसिपल हैं, प्रिंसिपल हैं, इनकी जिम्मेदारी, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लीडर्स की, प्रशासनिक नेताओं के क्या लक्षण हैं। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशनल स्किल, संगठनात्मक कौशल, कि इस तरह की स्किल की अपने ऑर्गेनाइजेशन को सही तरीके से संभाल सके। Strong organizational and managerial skill to ensure the smooth running of the institution की संस्थान के सुचारू संचालन को सुनिश्चित करने के लिए मजबूत संगठनात्मक और प्रबंधकीय कौशल जरूरी होता है। प्लस दूसरा देखें तो डिसीजन मेकिंग, अच्छा डिसीजन लेना। अगर ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाना है, ऑर्गेनाइजेशन की जो आ, काम है उसको और सही तरीके से करना है, तो अच्छे डिसीजन बहुत ज़रूरी होते हैं। तो effective decision making abilities specially in matter related to resource allocation and policy implementation की पॉलिसी को सही तरीके से इंप्लीमेंट करना और अपने जो रिसोर्सेज है उसको सही तरीके से यूज करना, इससे रिलेटेड डिसीजन। फिर communication, clear communication skill to convey policies and expectations to staff, student and other stakeholders की जो कर्मचारी हैं, विद्यार्थी हैं और जो स्टेक होल्डर्स हैं, नीतियों और अपेक्षाओं को बताने के लिए स्पष्ट संचार कौशल की सभी को मतलब एक अच्छा कम्युनिकेशन, ताकि जो भी पॉलिसी है, जो भी उसको इम्प्लीमेंट करना है, जो भी रूल्स हैं, ठीक है, जो भी रेगुलेशन है, उसको सही तरीके से सब तक पहुंचाना, सबको बताना। Problem solving, efficient, uh, efficient at problem solving and handling day to day challenges that arise within the institution की समस्या समाधान और संस्थान के भीतर जो डेली होने वाली जो समस्याएँ हैं, जो प्रॉब्लम है, उसका समाधान करना, ठीक है। तो ये सब किसके हाथ में होता है? ये एडमिनिस्ट्रेशन के हाथ में होता है और जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो लीडर्स होते हैं उनका काम ये सब करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि Administrative Leadership क्या है। अब हम बात करते हैं, बिल्कुल आपके लिए नया है, Instructional Leadership, अनुदेशात्मक नेतृत्व क्या है। तो देखिए सिंपल सा आप इसको समझ सकते हैं कि अगर हमने बात की Administrative Leadership की तो स्कूल का कामकाज देखना, ठीक है, आ, देखना कि स्कूल में सब अपना काम सही से कर रहे हैं कि नहीं, स्कूल के जो रिसोर्सेज है उसका सही तरीके से यूज हो रहा है कि नहीं, स्कूल में डिसिप्लिन सही से है कि नहीं, स्कूल में जो भी रिसोर्सेज आ रहे हैं उनको सही तरीके से लगाना, ये सब काम था Administrative Leadership का। लेकिन जब हम Instructional Leadership की बात करते हैं तो इसका मेन फंक्शन किस पे होता है, टीचिंग लर्निंग पे होता है कि टीचिंग सही से हो रही है कि नहीं, बच्चों की लर्निंग सही से हो रही है कि नहीं। तो Instructional Leadership का जो संबंध होता है, रिलेशन होता है, टीचिंग लर्निंग से होता है। तो Instructional Leadership is focused on enhancing teaching learning process within the educational institution के अनुदेशात्मक जो नेतृत्व है शैक्षणिक संस्थान के भीतर शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं को बढ़ाने पर केंद्रित है। It involves providing guidance, support and supervision to educators to improve instructional practice and student outcome. कि इसमें शिक्षण प्रथाओं और विद्यार्थियों के परिणाम को बेहतर बनाने के लिए शिक्षकों को मार्गदर्शन, सहायता और पर्यवेक्षण प्रदान करना शामिल होता है। और अगर इसके, इनके मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करें तो करिकुलम को डेवलप करना, ठीक है, करिकुलम में इंप्रूवमेंट करना, उसको डेवलप करना इनका काम होता है। टीचर्स प्रोफेशनल डेवलपमेंट के, टीचर्स के प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए काम करना। और इसमें क्या क्या किया जा सकता है, providing opportunity for teacher training, mentoring and ongoing professional development to enhance teaching skill. Plus student assessment, कि स्टूडेंट का असेस करना कि स्टूडेंट की लर्निंग ठीक तरीके से हो रही है कि नहीं। Monitoring and improving student assessment method to ensure accurate measurement of student progress, कि इसमें पता लगाना कि स्टूडेंट का प्रोग्रेस क्या है, ठीक है, उनकी लर्निंग का लेवल क्या है, सही से सीख रहे हैं कि नहीं। और अगर हम इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो क्या है, पेडागोजिकल नॉलेज। तो अगर हम एक Instructional Leadership की बात करते हैं तो strong understanding of teaching and learning principles, current educational trends and effective instructional strategies. तो ये सारी जो पेडागोजिकल नॉलेज होती है वो इंस्ट्रक्शनल अगर लीडरशिप की बात करें तो लीडर के पास ये होती है। Collaboration to promote a continuous collaborative culture among teacher, की शिक्षकों के बीच एक सहयोगात्मक संस्कृति को बढ़ावा देना जहां पे सब मिलकर काम करें। Visionary leadership, a vision for educational excellence, inspiring and motivating educators to achieve high standard की शैक्षणिक उत्कृष्टता के लिए एक दृष्टिकोण शिक्षकों को उच्च मानक प्राप्त करने के लिए प्रेरित करना। डाटा लिटरेसी, तो proficiency, uh, proficient in analyzing educational data to make informed decision about instructional practices. तो देखिए जब हम इंस्ट्रक्ट, uh, Instructional Leadership की बात करते हैं तो लीडर को, ठीक है, स्टूडेंट को असेस करना, ठीक है, टीचर्स को मोटिवेट करना, इसके अलावा जो भी एजुकेशनल डाटा होता है, चाहे बच्चों का रिजल्ट होता है, ठीक है, चाहे यूनिवर्सिटी से रिलेटेड डाटा है, चाहे, अ, जो भी, अ, एफिलिएटेड जो, अ, चाहे हम सीबीएसई की बात करते हैं, ठीक है, एफिलिएटेड जो बोर्ड होते हैं उससे रिलेटेड जो डाटा है, ठीक है, तो उन डाटा को सही तरीके से रीड करना और उसके हिसाब से उसके बारे में सबको बताना, उसके हिसाब से निर्णय लेना। तो यहाँ पे डाटा लिटरेसी, जो डाटा जो वर्क होते हैं, ठीक है, उनको भी सही तरीके से रीड करना और उसके हिसाब से सबको गाइड करना, तो ये भी किसका काम होता है, इंस्ट्रक्टिव लीडरशिप का, ठीक है। तो स्वा- सारी क्वालिटी की यहाँ पे बात की जा रही है, चाहे विजनरी लीडरशिप हो, चाहे डाटा लिटरेसी हो, चाहे हम मोटिवेशन की बात करें, ठीक है, चाहे हम कोऑर्डिनेशन की बात करें, चाहे हम कोऑपरेशन की बात करें। तो यहाँ पर समझने की बात यह है कि जब हम इंस्ट्रक्टिव लीडरशिप की बात करते हैं तो इनका संबंध होता है टीचिंग लर्निंग पे, हम इस इनका स्पेशली संबंध इससे होता है। और जब हम Administrative Leadership की बात करें तो आ, टीचिंग लर्निंग पे उनका फोकस होता है, लेकिन उनका जो मेन होता है कि आ, स्कूल के मेंटेनेंस पे होता है, स्कूल का जो डेली वर्क है वो सही तरीके से हो रहा है कि नहीं, तो इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस होता है। स्कूल में जो वर्कर्स हैं, ठीक है, वो अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं कि नहीं, तो उनका फोकस इन चीज़ों पे ज़्यादा होता है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।